अभी आप ये जो देख रहे हैं ये MCC room है और MCC room में क्या क्या सिस्टम होता है और क्या क्या इसमें यूज होता है, पूरा इलेक्ट्रिकल सिस्टम के बारे में जानने वाले हैं इस वीडियो में। तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक और एक भी स्टेप आपको छूटना नहीं चाहिए, नहीं तो पूरा MCC के बारे में और पूरा इलेक्ट्रिकल रूम के बारे में क्या क्या होता है सब डिटेल से बताने वाले हैं इस वीडियो में। तो बने रहिए हमारे वीडियो में लास्ट तक। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देख लीजिए ये MCC है और MCC में एक आगे भी यानी कि इसमें दो MCC लगा हुआ है। और इधर आप ये जो देख रहे हैं ये भी एक्सिलरी सप्लाई के लिए मतलब ये पैनल यूज़ किया है, जो कि UPS power इससे आउटपुट होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक और छोटा सा MCC है यहाँ पे। सबसे पहले आपको बता दें कि MCC का फुल फॉर्म होता है कि मोटर कंट्रोल सेंटर, यानी कि यहाँ से इस फ्लोर पे, इस प्लांट में मतलब इस फ्लोर में जितना भी मोटर है सब इसी MCC room से कंट्रोल होगा। चलिए MCC room के सबसे मेन फीडर जो होता है, यहाँ पे इनकमिंग केबल हमारा आता है, इनकमर होता है, उसके बारे में पहले देखते हैं। तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो इनकमर है आप देख सकते हैं 800 एम्पियर का, यानी कि FPEDO SCB लगा हुआ है। जो SCB आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये 800 इनकमर का यहाँ पे लगा हुआ है, 800 एम्पियर का। और इसके लिए जो केबल यूज़ किया है आप देख सकते हैं 300 का दो केबल आया हुआ है यहाँ पे। इसका ये जो बॉक्स बना हुआ है मैटरिंग कंपार्टमेंट का होता है, जो कि इनकमर फीडर है, जो SCB के ऊपर एक बॉक्स बना होता है जिससे कंट्रोलिंग सिस्टम होता है वहाँ पे मेन फीडर का। इस साइड में आप देखिए एक मल्टी फंक्शनल मीटर है, जहाँ पे कि आपका वोल्टेज शो करेगा, एम्पियर शो करेगा, यानी कि किलोवाट जो भी सेटिंग करेंगे यहाँ पे सभी इसमें शो करेगा। और ये जो है आर फेस, वाई फेस और बी फेस, ये जो है इसको मतलब तीनों फेस का इंडिकेशन यहाँ पे शो करेगा जब ये पैनल चालू रहेगा, यानी कि तीनों फेस आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और ये ऑटो मैनुअल, ऑटो में यानी कि एक नंबर में रखेंगे तो ऑटो यानी कि वहाँ से भी आप ऑपरेटिंग कर सकते हैं, जैसे कि DCS से ही ऑपरेटिंग कर सकते हैं PLC द्वारा। और उसके बाद में ये जो 2 नंबर में है तो 2 नंबर में मैनुअली यहाँ पे आपको स्विच ये जो है न्यूट्रल, इसको कंट्रोल ब्रेकर को ऑन ऑफ करना पड़ेगा, तब ये ऑन होगा। ACB को ऑपरेट करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारा इंडिकेटर यहाँ पे लगा हुआ है, जैसे कि ऑन का है, ऑफ का है, और उसके बाद में ट्रिप है, और यहाँ पे स्प्रिंग चार्ज और ट्रिप हेल्दी और टेस्ट पोजीशन और ये सर्विस पोजीशन, यानी कि अभी ये चल रहा है तो सर्विस पोजीशन में है, यानी कि जब बंद रहेगा ये टेस्ट पोजीशन में रहेगा। और यहाँ पे अभी ऑन है तो ऑन का इंडिकेशन रहेगा, और अगर ये ऑफ रहेगा तो यानी कि ये ऑफ वाला ग्रीन वाला यहाँ पे दिखाएगा। अगर कभी पैनल ट्रिप करता है तो ट्रिप वाला इंडिकेशन चालू हो जाएगा। तो और यहाँ पे आप देख सकते हैं इमरजेंसी स्टॉप का भी एक है, जो कि पैनल को आप मतलब यहाँ से कभी भी कोई पोजीशन में आ गए अगर इमरजेंसी स्टॉप दबाते हैं तो ये पूरा पैनल आगे का सप्लाई बंद हो जाएगा।
यहाँ पे आप देख सकते हैं एक हैंडल होता है जो कि एसबी को ये बाहर मतलब निकालने में और अंदर जाने के लिए यहाँ से घुमाना पड़ता है, तो बाहर और अंदर होता है। और यहाँ पे जो है इसको स्प्रिंग चार्ज करने के लिए एक यहाँ पे दिखा रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे चार्जेड स्प्रिंग, यानी कि अभी चार्जेड है, ऑन पोजीशन में है। उसके बाद में जैसे ही हमारा ये इनकमर ऑन हो जाएगा तो हमारा ये पूरा MCC में क्या हो जाएगा, बस बार के थ्रू, यानी कि इसका अंदर देख रहे हैं पूरा बस बार होता है नीचे से, और देखिए ये साइड से नीचे से पूरा बस बार होता है पूरा पैनल में वहाँ तक। और ये जो बस बार आप चैम्बर देख रहे हैं यहाँ पे बस बार, ये बस बार से मतलब ये फीडर इस साइड का फीडर और इस साइड का फीडर को सप्लाई जाता है। अभी ये जितना फीडर है वो फीडर में क्या होता है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे 2FC 0.7 kilowatt का ये फीडर है। यहाँ से आप 0.7 किलोवाट का मोटर को चला सकते हैं। और ये कौन सा फीडर है, DOL, यानी कि DOL starter है, इसमें लगा हुआ है। वैसा ही आप देख सकते हैं 0.75 का इसमें सब दिखा रहा है। और यहाँ से केवल कहाँ का जाने वाला है, hydraulic lift for 2 kilo sand mills 11, यानी कि वहाँ का ये केवल जाएगा। ये भी 0.7 किलोवाट का DOL starter है। और इसमें भी आप देख सकते हैं on off trip, local on, remote on, start और इमरजेंसी स्टॉप का बटन दिया हुआ है। यहाँ से जैसे ही इसको ऑन करेंगे, अभी ये ऑफ पोजीशन में है, यहाँ से जैसे ही ऑन करेंगे ऑन का इंडिकेशन होगा। और ये जो यहाँ पे सेलेक्टर स्विच दिया हुआ है, जैसे कि एक नंबर पे लोकल यहाँ से ऑन कर सकते हैं, 2 नंबर में रिमोट, उधर पुश बटन से भी ऑन कर सकते हैं। इसी तरीक़ा से इसमें आप देख सकते हैं बहुत सारा फीडर है और ये सभी फीडर यानी कि किलो वाट के हिसाब से रहता है, जो जितना किलो वाट का है उतना मोटर में मतलब वो हिसाब से वहाँ पे केबल जाए। इधर आप देख सकते हैं यहाँ पे 1.1 किलो वाट का ये DOL starter ये भी है। और इस साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे सब VFD feeder लगा है, जो कि ये VFD से कंट्रोल होगा। VFD का वीडियो अगर आप नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल पर जाके अवश्य देखें, VFD के ऊपर पूरा डिटेल से बताए हुए हैं। अभी ये जो VFD feeder आप देख रहे हैं यहाँ पे देखिए कि ये आप दिखा रहा है 20 1001 जो कि HSD का नंबर है वहाँ पे जा रहा है। और यहाँ पे है कितना किलोवाट का, 90 किलोवाट का VFD है। और ये 5 kilowatt starter rotor mill 1 high speed, यानी कि उसका डिटेल बता रहा है। और यहाँ पे इसका देखिए ये जो VFD लगा है, इसके बाद में ऑन ऑफ ट्रिप स्टार्ट और इमरजेंसी स्टॉप। और यहाँ से सेलेक्टर स्विच है, एक नंबर पर रखेंगे तो लोकल इधर से ऑन हो सकता है और 2 नंबर पर रिमोट पर उधर पुश बटन से ऑन कर सकते हैं। इधर एक मल्टी फंक्शनल मीटर है, इधर एक MCC भी है। 90 किलोवाट में अगर केबल का बात किया जाए तो इसमें 3 कोर 120 का केबल यूज़ किया हुआ है मोटर के लिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके नीचे कितना है, ये 30 किलोवाट, 30 किलोवाट में आपको ये 3 कोर 95 स्क्वायर mm का केबल यूज़ किया हुआ है।
ये जो 120 का जो केबल बताया और 95 का ये एल्युमिनियम केबल है। बाकी सब उसके नीचे जैसे कि 16, 10 और 6 ये सब यहाँ पे कॉपर केबल यूज़ हुआ है। उसी प्रकार से सभी यहाँ पे सेम VFD system सभी वैसे ही काम करने वाला है। ये दूसरा जो MCC है उसमें भी सेम वही सिस्टम से जो मैं सिस्टम बताया वही सिस्टम से काम करना। ये जो पैनल आप देख रहे हैं ये जो है UPS DB यानी कि UPS supply से ये चल रहा है ये पैनल। और यहाँ इसका इनकमर जो है कितना एम्पियर का आप देख सकते हैं, 160 एम्पियर का ओनली है। और इसमें जो केबल यूज़ हुआ है वो 95 का 4 कोर 95 का केबल यूज़ हुआ है। और यहाँ से क्या जाता है कि TPN supply ज़्यादातर ये फीडर से जा रहा है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यह स्टार्टर कोई भी नहीं है, सब TPN feeder है। तो यानी कि 16 एम्पियर का 3 फेस और न्यूट्रल यहाँ से आउटपुट देगा, जो हिसाब से यहाँ पे लगा हुआ है। ज़्यादातर यहाँ पे 16 एम्पियर का ही है ज़्यादातर, क्योंकि UPS पे तो ज़्यादा लोड होता नहीं है, ज़्यादा लोड के हिसाब से उसको मतलब एडजस्ट किया जाता है। इस प्रकार से पैनल में पूरा 16 एम्पियर का यानी कि TPN MCC भी लगा हुआ है, जो कि यहाँ से 16 एम्पियर का आउटपुट देगा 3 फेस और न्यूट्रल के लिए। उसके बाद में ये भी एक MCC है, लेकिन अभी ये क्लोज है, अभी बंद है, इसमें केबल आया नहीं है। और इधर आप देख सकते हैं ये जो UPS system है, तो ये जो UPS system है ये UPS है, कितना किलोवाट का है आप देख सकते हैं यहाँ पे 30 kVA का UPS। और वही हिसाब से इसका ट्रांसफार्मर भी होता है कि एक UPS system उसके बाद में एक ट्रांसफार्मर। इसमें क्या होता है, ये जो UPS system है इसमें एक इनकमर केबल आएगा यानी एक्सिलरी सप्लाई से आएगा, और उसके बाद में ये जो है एक आउटपुट देगा ये ट्रांसफार्मर को, और ट्रांसफार्मर फिर सप्लाई को यानी कि आउटपुट देगा सीधा यानी कि UPS supply में। और इसी से एक बैटरी के लिए चार्जिंग के लिए भी केबल जाता है। सेम ये सभी आप देख रहे हैं UPS है, अलग अलग KVA के हिसाब से यहाँ पे लगा हुआ है। और उसका UPS का बैटरी रूम आप देख सकते हैं यहाँ पे है। जितना भी अलग अलग UPS लगा हुआ है सभी का यहाँ पे अलग अलग बैटरी सिस्टम लगा हुआ है। जैसा कि आप जानते हैं बैटरी सिस्टम में ये प्लस माइनस को मतलब कंबाइन करके एक तरफ प्लस और एक तरफ माइनस निकाल के रखते हैं, और बीच में से एक कॉमन पॉइंट भी निकालते हैं। 3 वायर जाता है यानी कि वो UPS system में। उसके बाद में आप UPS के रूम के बाहर में आप देख सकते हैं यहाँ पे 3 DB लगा हुआ है, जो कि ये LDB यानी कि ये फ्लोर का जितना भी लाइटिंग सिस्टम है सभी यहाँ से चलने वाला है। उसके बाद में ये छोटा सा जो DB आप देख रहे हैं ये फ्लोर का जितना भी इमरजेंसी लाइट है ELDB है, इससे चलने वाला है। और ये फ्लोर का जितना भी सिंगल फेज सप्लाई का सॉकेट है ये जो SPDB है ये लंबा वाला, इससे चलने वाला है। इसके बाद में MCC के बाद में आप देख सकते हैं ये जो इंस्ट्रूमेंट का पैनल है आप देख सकते हैं SSB SF यानी कि सेकंड फ्लोर 301 इसका टैगिंग है। और इंस्ट्रूमेंट पैनल में पूरा इसका PLC से कंट्रोल होता है, आप भी देख सकते हैं। और यहाँ से जितना भी वायर गया हुआ है उधर लिमिट स्विच और जो वाल्व लगा है सोलनट वाल्व, उसमें इसका केबल गया है। उधर आगे भी एक रियो पैनल है, यहाँ से जो जाता है केवल वो रियो पैनल में जाता है, रियो पैनल से फिर सोलनट वाल्व और फिर आपका वो जो लिमिट स्विच है उसमें जाता है। तो इंस्ट्रूमेंट पैनल ये है। और इसके बाद में ये इंस्ट्रूमेंट का एक PDB है, यानी कि 24 वोल्ट सप्लाई और फेस न्यूट्रल अर्थ यानी 220 वोल्ट सप्लाई जितना भी होता है ये अपना इंस्ट्रूमेंट सिस्टम के लिए यहाँ से जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं PSU लगा हुआ है जो कि यहाँ से 24 वोल्ट सप्लाई को आउटपुट करता है। इसका इनकमर जो आप देख सकते हैं UPS से ही आता है। ये पैनल को चालू करने के लिए UPS से सप्लाई आएगा, उसके बाद में ये आउटपुट 24 वोल्ट और 230 वोल्ट पूरा UPS system को देगा। इधर वॉल पे आप देख सकते हैं ये फायर सिस्टम का यहाँ पे कंट्रोलर लगा हुआ है सब। ओवरऑल पूरा MCC के बारे में आप लोग को डिटेल से बताने का कोशिश किया। वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए इसी तरह का इलेक्ट्रिकल नॉलेजेबल कॉन्टैक्ट देखने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।